हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Amara Raja batteries के Quarter 3 के नंबर्स के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Amara Raja batteries के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में दो परसेंटेज से हमें गिरता हुआ नजर आया है और ये नंबर आया है 2637 करोड़ पे। लेकिन अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर हमें 10 परसेंटेज से बढ़ता हुआ नजर आया है और ये नंबर आया है 221 करोड़ पे। तो देखिए, यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे जो कंपनी के नेट प्रॉफिट के मार्जिन है वो हमें यहाँ पे इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं। अब अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के रेवेन्यू ग्रोथ की अगर हम बात करेंगे तो लगभग 11 परसेंटेज का रेवेन्यू ग्रोथ हमें यहाँ पे कंपनी के अंदर देखने को मिला है। लेकिन अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर 52 परसेंटेज हमें यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आया है और ये नंबर आया है 221 करोड़ पे। तो देखिए, नॉर्मली अगर आप देखोगे जो पहले जो कमोडिटी के कॉस्ट वगैरह लगातार बढ़ रहे थे तो इसकी वजह से वहाँ पे नेट प्रॉफिट का जो मार्जिन था वो, वो कंपनी का काफ़ी कम हुआ था और वहाँ पे बैटरी के प्राइसेस काफ़ी बढ़ गए थे और वहाँ पे जो अकाउंटिंग की जाती है तो उसकी वजह से वहाँ पे कंपनी को इतना कम लॉस दिख रहा था, यानी कि कम प्रॉफिट के नंबर्स वहाँ पे कंपनी रिपोर्ट कर रही थी। तो देखिए, अगर हम अभी पिछले तीन क्वार्टर्स की कंपनी के लगभग प्रॉफिट के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो लगभग साढ़े पाँच सौ करोड़ के लगभग का नेट प्रॉफिट का नंबर कंपनी का नजर आता है, यानी कि ये साल के एंडिंग में लगभग 770 करोड़ के लगभग का जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो कंपनी यहाँ पे हमें रिपोर्ट करती हुई नजर आ सकती है। तो देखिए, यहाँ पर अगर आप देखोगे हार्डली अगर हम देखेंगे 12 या 13 के पी रेशियो पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। अगर हम रेवेन्यू वाइज अगर हम बात करेंगे साल का 10,000 करोड़ से ज्यादा का रेवेन्यू ये कंपनी करती है और अभी अगर हम मार्केट कैप की अगर हम बात करेंगे लगभग साढ़े नौ हजार करोड़ के मार्केट कैप पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है, यानी कि जितना कंपनी रेवेन्यू करती है उससे भी कम पे के मार्केट कैप पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो देखिए, अगर आप देखोगे अभी ओवरऑल अगर हम मार्केट की अगर हम बात करेंगे जो हाई ग्रोथ स्टॉक्स है वो लगभग 50-60 परसेंटेज अपने ऑल टाइम हाई से टूटे हुए हैं। और अगर आप देखोगे जो पीएसयू स्टॉक की अगर हम बात करेंगे तो जो अगर आप देखोगे दुगने तीन गुने ये साल में हुए हैं, तो उसका रीजन अगर आप देखोगे तो वहाँ पे एक तो डिविडेंड यील्ड काफी अच्छा है, डाउन साइड रिस्क काफी कम है। तो वही चीज मुझे यहाँ पे Amara Raja batteries के अंदर भी नजर आती है क्योंकि हार्डली बारह या तेरह का पी रेशियो में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। एक पॉजिटिव कैश फ्लो जनरेशन वाली कंपनी हमें ये नजर आती है। और उसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लगातार ये कंपनी कैपेक्स भी कर रही है बैटरी वगैरह बनाने के लिए, जो भी इलेक्ट्रिक बैटरीज आने वाली है आने वाले टाइम पे, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर यूज की जाने वाली है। तो पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक अच्छा एक लो अगर अगर हम देखेंगे एक वैल्यू पिक के हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो ये स्टॉक अपने रडार पे रख सकते हो। लेकिन देखिए, जैसे ही मार्केट में एक लो इंटरेस्ट रेट वाला सिनेरियो बनेगा तो वहाँ पे फिर से अंडर परफॉर्मेंस यहाँ पे कंपनी का स्टार्ट हो सकता है। तो अगर आपका रिस्क प्रोफाइल हाई है तो आपने यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आप एक वैल्यू पिक अगर आप ढूंढ रहे हैं जहाँ पे आपको लगता है कि आपका कैपिटल काफी अच्छा प्रोटेक्ट रहना चाहिए, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे डाउन साइड रिस्क काफी कम है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपने यहाँ पे देखना चाहिए। बाकी अगर आप ग्रोथ वाइज अगर आप देखोगे तो हार्डली ग्यारह परसेंटेज का रेवेन्यू ग्रोथ हमें यहाँ पे कंपनी के अंदर देखने को मिला है। इसमें से अगर हम नॉर्मली बैटरी के प्राइसेस की अगर हम बात करेंगे पांच से छह परसेंटेज से बैटरी की प्राइसेस बढ़ी है और कहीं ना कहीं आ, कुछ बैटरी की प्राइसेस आठ से दस परसेंटेज भी बढ़ी है। वहां पर अगर आप देखोगे अगर बैटरी का प्राइसेस अगर उतना बढ़ा है तो वॉल्यूम वाइज जहां पे कोई ज्यादा ग्रोथ के नंबर्स हमें देखने को नहीं मिल रहे, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो यहाँ पे इतने कोई ज्यादा ग्रोथ के नंबर्स नहीं है और इसीलिए यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव का पी रेशियो एक्सपेक्ट करना मेरे ख्याल से यहाँ पे गलत होगा। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Amara Raja batteries के जो Quarter 3 के नंबर्स हैं वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.